नमस्कार दोस्तों, job updates यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। फ्रेंड्स, UPSSSC की तरफ से अभी लेटेस्ट में एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है, तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। यहाँ पे वन रक्षक एवं वन्य जीव रक्षक मुख्य परीक्षा के लिए वैकेंसी जारी की गई है। तो चलिए हम इसको डाउनलोड करके देख लेते हैं, लेकिन आप सबसे आग्रह है कि वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा, जिससे कि कोई भी डाउट हो तो यहीं क्लियर हो जाए। एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करने के लिए आपको UPSSSC के ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाइएगा, वहाँ से आप होम पेज खोल लीजिएगा, या फिर इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्ट जाके आप UPSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं और डायरेक्ट आप Pdf भी वहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे विज्ञापन संख्या पे सीधे क्लिक करना है और आपका Pdf डाउनलोड होगा। तो चलिए हम सीधा Pdf में चल के देख लेते हैं कौन सी वैकेंसी है, कितनी वैकेंसी है, फीस कितना रखा गया, आवेदन कैसे करेंगे, सारा डिटेल्स हम यहाँ पे देखने वाले हैं। यहाँ पे 19 पेज का एक विज्ञापन जारी किया गया है, तो हम मोटा मोटा यहाँ देख लेते हैं। विज्ञापन प्रकाशन की तिथि 12/9/2023, यानी आज के डेट में ये प्रकाशित किया गया है। ऑनलाइन शुल्क जमा करने की प्रारंभ होने की तिथि 20/9/2023 से स्टार्ट होगा। शुल्क या आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि आपका 10/10/2023 और शुल्क समायोजन आवेदन में संशोधन की तिथि 17/10/2023, यानी कि आपको 10 अक्टूबर से पहले इस फॉर्म को अप्लाई कर लेना है और आवेदन आपका 20 सितंबर से स्टार्ट होगा। ये इस वैकेंसी के बारे में हम आगे चल के डिटेल्स में देख लेते हैं। देखा जाए इस वैकेंसी में तो टोटल 709 पोस्ट दिया गया है, जिसमें से छह सौ तिरानवे पोस्ट वन रक्षक के लिए है और 16 पोस्ट वन्य जीव रक्षक के लिए है। इस विज्ञापन में ये मुख्य परीक्षा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जो प्रारंभिक परीक्षा है वो आपकी पीईटी यानी प्राइमरी एलिजिबिलिटी टेस्ट को यहाँ पे माना जाएगा। तो जो भी स्टूडेंट्स पीईटी में पार्टिसिपेट किए थे वही छात्र इस फॉर्म को अप्लाई करें और उनका शॉर्ट लिस्ट उनके स्कोर के आधार पर ही किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं जो ईडब्ल्यूएस के छात्र हैं, वो यहाँ ध्यान दें कि उनका ईडब्ल्यूएस का जो सर्टिफिकेट है वो 1/4/2023 और आवेदन करने की लास्ट डेट 10/10/2023 के बीच का ही निर्गत होना चाहिए और वित्तीय वर्ष 23-24 हेतु मान्य हो। ऐसे ही छात्र इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में। और जो भी छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं उनका आवेदन भी पीईटी रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू ही होगा। तो यहाँ पे दो विकल्प आपको अवेलेबल रहेंगे। एक होता है व्यक्तिगत विवरण के साथ आप अपना पीईटी का स्कोर के साथ आप उसको देख सकते हैं। दूसरा ये है कि आपका यदि ओटीपी के माध्यम से प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022 के रजिस्ट्रेशन नंबर के सापेक्ष रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ईमेल पर प्रेषित किए गए ओटीपी के माध्यम से लॉगिन कर सकते हैं। तो ये दो तरीके हैं जिससे कि आप लॉगिन कर सकते हैं यदि आपने पीईटी में एग्जाम दिया है। तो कोई दिक्कत नहीं है, सर्टिफिकेट है तो कोई बात नहीं, नहीं है तो भी कोई बात नहीं, आप यहाँ से डायरेक्ट इस तरीके से कर सकते हैं। बात करें इस वैकेंसी में आवेदन शुल्क की, तो बस यहाँ पच्चीस रुपये आपका आवेदन शुल्क लिया जा रहा है, जो कि आपका ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क है। आवेदन शुल्क यहाँ पे शून्य दिखाया गया है, तो आपको पच्चीस रुपये में इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जब शॉर्ट लिस्ट आएगी, आपको फिर पुनः आवेदन शुल्क जमा करना है और जितने छात्र शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे केवल वही छात्र ही यहाँ पे आवेदन शुल्क उन्हीं से लिया जाएगा और इसका निर्धारण बाद में किया जाएगा। अब हम देख लेते हैं कि कुल विज्ञप्ति पदों की संख्या व उसके सापेक्ष लंबवत आरक्षण का विवरण। तो बात करें वन एवं वन्य जीव विभाग वन रक्षक की, तो अनारक्षित जनरल के लिए यहाँ पे 333 पोस्ट रखा गया है। अनुसूचित जात के लिए 189, अनुसूचित जनजाति यानी एससी के लिए 1, एसटी के लिए 5 पोस्ट, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए सत्तानवे, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 69, टोटल 693 पोस्ट रखा गया है। पे मैट्रिक्स की बात कर लें तो यहाँ पे बेसिक पे आपका पे बैंड 5200 से 20200 रखा गया है, ग्रेड पे 1900 रखा गया है, यानी ये लेवल 2 की वैकेंसी है। ऐसे ही वन जीव रक्षक की बात करें तो यहाँ पे टोटल 19 पोस्ट रखा गया है, कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं। और यहाँ पे भी पे मैट्रिक्स लेवल 2 ही रखा गया है। अब बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। अभी तो हुआ कि पीईटी 2022 जो क्वालिफाई है वही छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा आपके पास इंटरमीडिएट एजुकेशन का क्वालिफिकेशन होना चाहिए। ध्यान दीजिए, ये टेंथ लेवल की वैकेंसी नहीं है, ये ट्वेल्थ की वैकेंसी रखी गई है। तो जो भी स्टूडेंट्स इंटरमीडिएट पास आउट हैं वो छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपका पीईटी क्वालिफाई होना अनिवार्य है। बात करें एज लिमिट की, तो यहाँ पे 40 साल का एज लिमिट रखा गया है, 18 वर्ष मिनिमम आयु है, मैक्सिमम 40 साल। इस वैकेंसी में फिजिकल फिटनेस भी अनिवार्य है, यानी शारीरिक मानक परीक्षा भी लिया जाएगा। तो जो भी छात्र, जो पुरुष अभ्यर्थी हैं, उनकी हाइट एक सौ अड़सठ होनी चाहिए। अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई 160 रखा गया है। बात करें सीना फुलाने के लिए, तो अन्य पिछड़े वर्ग अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए चौरासी सेंटीमीटर है। अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों के लिए बयासी सेंटीमीटर सीने का फुलाव, न्यूनतम पाँच सेंटीमीटर का फुलाव अनिवार्य है। महिला अभ्यर्थियों की बात करें तो हाइट यहाँ पे एक सौ बावन सेंटीमीटर होना चाहिए। अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। महिला अभ्यर्थियों के कंडीशन में यहाँ वेट का प्रावधान किया गया है, जिसमें 45 से अट्ठावन किग्रा के बीच में वेट होना चाहिए। ये तो हो गई बॉडी स्टैंडर्ड। इसके बाद आपसे शारीरिक दक्षता परीक्षा ली जाएगी, जिसमें पुरुष अभ्यर्थी 10 किग्रा का भार लेकर 4 घंटे में 25 किलोमीटर की दौड़ पूरी करने की और महिला अभ्यर्थी से 4 घंटे में 14 किलोमीटर की दौड़ पूरी करने की अपेक्षा की जाती है। यह दौड़ अहर्यकारी प्रकृति का है, माने इसको सिर्फ क्वालिफाई करना, यहाँ स्कोर नहीं दिया जाएगा। शारीरिक दक्षता के बाद आपकी चिकित्सा परीक्षण होगी, जो एक मानक के अनुरूप रखा गया है। बात करें लिखित परीक्षा के लिए, तो वो अलग से आपको यथावत सूचना दी जाएगी कि इसका सिलेबस क्या रहेगा, परीक्षा कब होगी, योजना किस तरीके से रहेगी।
लिखित परीक्षा संबंधित विशेष नोट की बात करें तो जितने सीट हैं उससे पंद्रह गुना अभ्यर्थियों को यहाँ पे शामिल किया जाएगा। बाकी यदि ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और इस तरीके की वैकेंसी के बारे में जानकारी पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वैकेंसी से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमको वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। वीडियो देखने के लिए सभी एस्पिरेंट छात्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।